दोस्तो हाली में क्या आपने सपने में तुफान देखा है? या सपने में आप बरफीले या रेतीले तुफान से बचने का प्रियास कर रहे थे? या आप तुफान से जुड़े सपनो का सही अर्थ खोज रहे हैं तो आज आपकी खोज पूरी होने वाली है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको तुफान से जुड़े सभी सपनों का सई अर्थ बताने वाले हैं आदी तुफान सुनकर आपके दिमाग में सबसे पहले छवी तेज हवाएं कड़कती बिजली ही बनती होगी बहुत से लोग ने जीवन में तुफानों का सामना किया भी होगा बहुत से लोग तुफान को देखकर डर भी जाते हैं पर क्या आपने कभी सुचा है कि सपने में तुफान दिखाए दे तो उसका क्या आर्थ होता है यदि हाँ तो दोस्तो स्वागत है आपका हिंदीगरन चैनल में और आज के इस वीडियो में हम तूफान से जुड़े सपनों के बारे में विस्तार से बात करने वाले हैं तो चलिए वीडियो बिना स्किप्प करें अंत तक देखते रहें वीडियो शुरू करते हैं अगर साधारन अर्थ की बात की जाए तो सपने में तूफान देखना एक अश्रुब सपना माना जाता है और यह सपना इस बात के और संकेत करता है कि आने वाले समय में आपके उपर एक साथ बहुत सारी मुसीबते आ सकती हैं साथ ही यह सपना इस बात के और संकेत करता है कि आपके मौत हो जाती है तो यह सपना एका शुब सपना माना जाता है और यह सपना इस बात के और संकेत कर ता है कि आने वाले दिनों में आपकी दुश्त chilling आप परहावी होने वाले हैं जिसके को भगवान शुक्रशन की पूजा करनी चाहिए ताकि सपनों के बुरे प्रभाओं को कम किया जा सके सपने में किसी बड़े तुफान को अपनी तरफ आते हुए देखना का शुब सपना मना जाता है और यह सपना इस बात के और संकेत करता है कि आने वाले दिन में आपके कार परिशानियां दूर होने वाली है साथ यह सपना व्यवसाय में बढ़ हुत्तरी के संकेत भी देता है ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को माता दुरगा जी की पूजा करनी चाहिए ताकि सपने के अच्छे प्रभाओं को और अधिक बढ़ाया सके सपने में आप देखते चुटकारा हासिल करने वाले हैं यानि आपका जीवन बहतर होने वाला है ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को भगवान श्री विष्णु जी की पूजा करनी चाहिए ताकि सपने के अच्छे प्रभाओं को और अधिक बढ़ाया सके सपने में आप देखते हैं कि आप एक अच्छे प्रभाओं को और अधिक बढ़ा है जा सके सपने में आप किसी तुफान से कोई सुनामी बनते हुए देखते हैं तो यह एक अश्रुब सपना माना प्रवेश ने वाला है जिसके कारण आपकी सारी वित्तिया योजनाय धरी की धरी रह जाएंगी और आप संकच से नहीं उबर पाएंगे ऐसा सपना दिखने वाले वैक्ति को माता पारवती की पूजा करने चाहिए ताकि सपने के बुरे प्रभाओं को कम किया जा सके सपने में आप देखते हैं कि आप किसी रेगिस्तान में घुम रहे हैं और अचानक से आपके सामने करेतीला तुफान आ जाता है तो यह सपना एक अशुब सपना माना जाता है और यह सपना इस बात की और संकेत करता है कि आने वाले समय में आप चारों और से किसी मुसीबत से घरने वाले हैं यदि आप सरकारी या गैर सरकारी नौकरी करते हैं तो यह सपना कारिश्वित्र में आपके प्रभाओं में अचानक आने वाली कमी की ओर संकेत करता है यदि आप व्यवसाय करते हैं तो यह सपना इस बात की और संकेत करता है कि किसी बाहरी मुसीबत के कारण आपका व्यवसाय मंदा पढ़ सकता है ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को भगवान श्री हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए ताकि सपने के बोरे प्रभाओं को कम किया जा सके सपने में आप देखते हैं कि आप किसी ऐसी जगा पर घूम रहे हैं जहां बहुत सारी बर्फ है और फिर अचानक से आपके सामने एक बर्फीला तुफान शुरू हो जाता है और आप उस तुफान में फज जाते हैं तो यह सपना एक शुब सपना माना जाता है और यह सपन सपने में आपके और आपके तो परिवार के मद्दे दूरुआं बढ़ने वाली है। एक अशुब सपना माना जाता और यह सपना इस बात के और संकेत करता है कि आने वाले समय में आपके करीबी मित्र और रिष्टेदार आपके खलाफ साजश करके आपको मीठी बातों में लेकर किसी बड़ी समस्चा में फसाने वाले हैं जिससे निकलना बहुत ही मुश्किल है और ऐसे में आपका जीवन तबाह हो सकता है ऐसा सपना देखने वाले वेक्ति को भगवान श्रीक्रश्म की पूजा करनी चाहिए ताकि इस सपने के बुरे प्रभाओं को खत्म किया जा सके सपने में आप एक बिजली वाले तुफान को अपनी और आते वे देखते हैं तो यह सपना एक अश्रुब सपना माना जाता और यह सपना इस बात के और संकेत करता है कि आने वाले दिनों में आपके जीवन में कोई बड़ी परिशानी आने वाले है जिसके कारण आप बिना किसी कारण मानसिक चेंताओं में घरने वाले है अगर आपको अभी तक बताएगा है सपनों से कुछ अलग सपना आया है या सपनों के बारे में आपका कोई प्रशन है या आपको कोई विशेश सपना आया है तो आप हमें नीचे कॉमेंट में बता सकते हैं जिससे हम रिसर्च करके उसका वीडियो आपके लिए बना सकें हमारा वादा है कि हम आपके सपने पर पूरे अध्यन और विसलिशन के बाद वीडियो जरूर लेकर आएंगे ये देखें उन सभी कताबों का बंडार जिन से हम आपके सामने परूफ और विसलिशन के साथ सही और पूरी सतरा सठीक जानकारी लेकर आते हैं और किरप्याकर ऐसे चैनल से साफधान रहे हैं जब यूज के चकर में खलत जानकारी दे रहे हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ जादा से जादा लोगों को शेयर करें ताकि सभी लोगों तक सही जानकारी पहुंच सके धन्यवाद झाल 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 झाल